नमस्कार स्टूडेंट्स, अभी जो अपडेट निकल कर आई है आप सभी लोगों के लिए वो ये है कि जितने भी केस पेंडिंग थे कोर्ट में उन सब की जो डेट मिली है वो 19 मिली है। हमारे जो ऑडिटर जनरल हैं वकील साहब एचएससी के, वो बीमार थे जिसके कारण वो पैरवी नहीं कर पाए और बिना किसी केस के हियरिंग के ही 19 तारीख जो डेट मिली है वो ये है। अब जो आप सभी लोगों के लिए बहुत दुख की खबर ये है ग्रुप डी वालों के लिए, अब जो ग्रुप डी या किसी भी चीज़ का जो रिज़ल्ट आएगा, टीजीटी का जो रिज़ल्ट आएगा अभी फ़िलहाल वो 95 में से आएगा और वो आज शाम तक या कल तक आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, या तो टीजीटी या ग्रुप डी का। इसमें मैं दुखी आज इसलिए हूँ, सबसे ज़्यादा दुख मुझे किस बात का है, वो इस बात का है छप्पन सत्तावन के बारह हज़ार बच्चे हैं ना जो, वो ग्रुप डी का पेपर देकर बैठे हैं। मुश्किल ही किसी ग्रुप डी वाले बच्चे का नंबर आएगा। और ये टीजीटी, अब जो टीजीटी का रिजल्ट है वो भी कभी भी आ सकता है, आएगा 95 में से ही। लेकिन खुशी की बात यह है कि टीजीटी के बच्चे अगर रिजल्ट आता है तो टीजीटी के बच्चे ग्रुप डी में तो जाने से रहे, बस ग्रुप सी के जितने भी बच्चे बचे हैं और जिनका रिजल्ट नहीं आया है ग्रुप सी का, और उन्होंने जो ये एग्ज़ाम दिया है ग्रुप डी का, तो आपको बता दूं ग्रुप डी का लगभग लगभग ग्रुप सी के जो छब्बीस सत्ताईस हज़ार बच्चे हैं ना, छब्बीस सत्ताईस हज़ार लगभग बच्चों ने पेपर दिया है ग्रुप डी का। मैं एक पूरा ब्यौरा आपके सामने रख रहा हूँ, छब्बीस सत्ताईस हज़ार बच्चे ऐसे हैं। अब इनमें लगभग लगभग ज़्यादा से ज़्यादा सौ, दो सौ, ढाई सौ बच्चे होंगे ग्रुप डी के जिन जो हाई स्कोरर हैं। बाकी छप्पन सत्तावन के जितने भी बच्चे हैं ना वो हाई स्कोरर हैं। मेरी कुछ बच्चों से बात भी हुई है, एक लड़का है उसने छप्पन का भी एग्ज़ाम क्लियर किया हुआ है, उसके छप्पन में चौहत्तर है और सत्तावन में उसके अठहत्तर नंबर हैं और ग्रुप डी में उसके तिहत्तर नंबर हैं, ठीक। और हमारे पलवल डिस्ट्रिक्ट से ही है वो लड़का। अब उसको पता है छप्पन कैंसिल हो या सत्तावन कैंसिल हो, ग्रुप डी में तो उसका नंबर आया पड़ा है। तो कल उसका मेरे पास फ़ोन भी आया था और उसने पोस्ट प्रीफरेंस का मेरे पास जो उसका था उसने वो मेरे पास सेंड किया पेज। तो I hope आप समझ गए होंगे। मेरी इच्छा ये थी और आप सभी बच्चों की इच्छा थी कि ग्रुप सी का रिजल्ट पहले आए और ग्रुप डी का बाद में। अब होगा क्या, ग्रुप सी के बच्चे ग्रुप डी में लग जाएंगे और ग्रुप डी के बच्चों को जो जॉब मिलनी चाहिए थी वो मिलने से रही।
अब जब ग्रुप सी की भर्ती क्लियर होगी तब ये ग्रुप सी वाले ग्रुप डी में जो लग जाएंगे वो फिर इस जगह को खाली छोड़कर भगेंगे और फिर जो तरीके से कट ऑफ आनी चाहिए थी वो कट ऑफ नहीं आएगी। ये सारी दिक्कत का सामना है करना पड़ेगा ग्रुप डी वालों को, और वेटिंग पर वेटिंग आएंगी, मतलब पूरी भर्ती का सत्यानाश कर दिया। हमने जो सोचा था वो ये सोचा था कि आज जो छः तारीख है आज सारा कुछ निपट जाए इस कोर्ट केस से और जो जहां लगना है वो वहां लगे। अब की स्थिति यह है कि 95 में से रिजल्ट आएगा और मैं बहुत दुखी हूँ। और अब जो ग्रुप डी की कट ऑफ जाएगी वो अबव बहत्तर से ऊपर जाने वाली है, क्योंकि ग्रुप छप्पन सत्तावन के जो बच्चे हैं वो बहत्तर क्रॉस हैं, सत्तर और इकहत्तर वालों का भी नंबर मुश्किल ही आएगा। अगर ये बच्चे बारह हज़ार और जो ग्रुप सी के जिनके एग्ज़ाम हो चुके हैं, जिनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया था ग्रुप सी ने, वो भी ग्रुप डी में ज्वाइन करेंगे और अब मामला बद से बदतर हो गया। ये इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी। मैं दुखी हूँ आज बहुत ज़्यादा। किसी का कोई डाउट हो तो मुझे बताना। सरकार कुछ अच्छे से काम नहीं कर रही, सरकार चाहे तो सब कुछ कर सकती है। अब देखते हैं क्या होता है। कमेंट करें प्लीज़ और इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपके पास हमारी अपडेट आती रहे। नमस्कार।